आज की वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि हम अपने क्रेड कॉइन्स को कैश में कैसे कन्वर्ट कर सकते हैं। अगर आपके भी क्रेड ऐप में इस तरीके के कॉइन्स अगर पड़े हुए हैं तो आप उसको कैश में कैसे कन्वर्ट करेंगे, यही सारी जानकारी इस वीडियो में हम आपको देने वाले हैं। तो आज की ये वीडियो आप सभी लोगों के लिए काफी ज्यादा हेल्पफुल होने वाली है। वीडियो को आप बिना स्किप किए एंड तक देखते रहिए। तो गाइस देखिए, क्रेड कॉइन्स को कैश में कन्वर्ट करने के लिए सबसे पहले यहाँ पर हमें क्रेड ऐप को सिंपल से ओपन कर लेना है। क्रेड ऐप को हम जैसे ही ओपन करेंगे तो कुछ इस तरह का इंटरफेस हमारे क्रेड की एप्लीकेशन में यहाँ पर शो होने लगेगा। क्रेड ऐप के होम पेज में काफी सारे रिचार्ज एंड बिल पेमेंट से रिलेटेड यहाँ पर हमें ऑप्शंस देखने को मिल जाएंगे। अब अगर हम यहाँ पर क्रेड के कॉइन्स को चेक करना चाहें तो ऊपर की साइड यहाँ पर हमें सेटिंग्स का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। यहाँ पर हमें सिंपल से क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर काफी सारे ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। यहाँ पर आप देखेंगे your reward की कैटेगरी में हमें यहाँ पर दो ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे, कैशबैक बैलेंस और कॉइन्स। सबसे पहले हम बात करते हैं कैशबैक बैलेंस के बारे में। यहाँ पर हम जैसे ही क्लिक करेंगे, व्यू बैलेंस हिस्ट्री ऑप्शन पर अगर हम क्लिक करेंगे तो क्रेड ऐप से अगर हम कोई भी ट्रांजैक्शन करते हैं और अगर उस ट्रांजैक्शन से रिलेटेड अगर कोई भी किसी तरह का ऑफर होता है तो उसमें हमें कैशबैक मिल जाता है। यहाँ पर आप देखेंगे यहाँ पर दस रुपए, दस रुपए, पच्चीस रुपए, छह रुपए, इस तरीके से मुझे काफी सारा कैशबैक क्रेड की तरफ से मिला है। कितना कैशबैक मिला है, कितना कितना मैंने यूज किया, वो सब यहाँ पर इस पेज में हमें देखने को मिल जाता है। अब अगर हम यहाँ पर बैक आएंगे तो बैक आने के बाद यहाँ पर आप देखेंगे दूसरा ऑप्शन हमें देखने को मिल जाता है कॉइन्स का। यहाँ पर इस टाइम मेरे क्रेड के ऐप में तेरह हजार नौ सौ तिहत्तर कॉइन्स यहाँ पर पड़े हुए हैं। तो यहाँ पर आप देखेंगे टोटल कॉइन बैलेंस यहाँ पर तेरह हजार नौ सौ तिहत्तर यहाँ पर शो हो रहा है और टोटल मैं अब तक क्रेड ऐप से एक लाख पांच हजार पांच सौ तिहत्तर यहाँ पर कॉइन्स में अर्न कर चुका हूँ और इक्यानवे हजार छह सौ कॉइन्स यहाँ पर मैंने यूज कर लिए हैं, मतलब बर्न कर लिए हैं। और किस ट्रांजैक्शन को करने पर कितने हमें Cred Coins मिले हैं वो भी यहाँ पर नीचे की साइड हमें हिस्ट्री में देखने को मिल जाते हैं। तो गाइस चलिए अब हम बात करते हैं कि हम क्रेड कॉइन्स को कैश में कैसे कन्वर्ट कर सकते हैं। तो उसके लिए यहाँ पर हमें सिंपल से बैक आ जाना है, बैक आ जाना है, यहाँ पर क्रेड के होम पेज में हमें आ जाना है और यहाँ पर काफी सारे ऑप्शन हमें देखने को मिल जाएंगे। यहाँ पर हमें एक ऑप्शन देखने को मिल जाता है रिवॉर्ड्स का। सिंपल से हमें रिवॉर्ड ऑप्शन पर इस तरीके से क्लिक कर लेना है। रिवॉर्ड्स ऑप्शन पर हम जैसे ही क्लिक करेंगे तो ऊपर की साइड भी यहाँ पर क्रेड के कॉइन शो होने लगे हैं, तेरह हजार नौ सौ तिहत्तर कॉइन्स। अगर कोई कैशबैक बैलेंस होगा तो वो यहाँ पर हमें देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर अभी जीरो है। तो गाइस देखिए यहाँ पर मैं आपको साफ साफ ये बताना चाहूंगा, ये जो क्रेड के कॉइन्स होते हैं इसको हम कैश में कन्वर्ट नहीं कर सकते। लेकिन गाइस देखिए जो हमारे पास क्रेड के कॉइन्स होते हैं उससे हम यहाँ पर वाउचर वगैरह ले सकते हैं और इसके अलावा अगर कोई यहाँ पर कॉन्टेस्ट वगैरह चल रहा होता है तो उसमें हम पार्टिसिपेट भी कर सकते हैं। काफी सारे यहाँ पर ऐप से रिलेटेड भी हमें यहाँ पर वाउचर वगैरह देखने को मिल जाते हैं, जैसे ये डोमिनोज से रिलेटेड, ये कोई हेडफोन है, इसमें हम यहाँ पर पार्टिसिपेट कर सकते हैं। स्विगी से रिलेटेड यहाँ पर हमें रिवॉर्ड्स देखने को मिल जाते हैं, इसको भी हम यहाँ पर बहुत ही आसानी के साथ क्लेम कर सकते हैं। वाउचर हमें काफी सारे यहाँ पर मिल जाते हैं। जैसे ही गाइस यहाँ पर आप देख सकते हो एक हेडफोन है जिसकी कीमत यहाँ पर सैंतीस हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए है। यहाँ पर अगर मैं पार्टिसिपेट करूंगा तो हो सकता है ये जो सैंतीस हजार लगभग अड़तीस हजार रुपए का ये जो हेडफोन है ये मुझे मिल जाए अगर मैं यहाँ पर विनर बन जाता हूँ तो। काफी सारे यहाँ पर हमें ऑफर्स वगैरह देखने को मिल जाते हैं। क्लेम now option पर हम क्लिक कर लेंगे और यहाँ पर पांच हजार Cred Coins देकर हम यहाँ पर एक स्पिन व्हील खेल सकते हैं। अगर गाइज यहाँ पर ये सैंतीस हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए क्रूशर ईवो वर्थ अगर यहाँ पर आकर ये रुक जाता है तो हम यहाँ पर इसको भी विन कर सकते हैं।
और भी काफ़ी सारे ऑफर हमें देखने को मिल जाते हैं। स्पिन ऑप्शन पर हम क्लिक कर लेंगे। तो गाइज यहाँ पर आप जैसा कि देख सकते हो ये बोल रहा है मेगा विन, तो हमें यहाँ पर एक इस तरीके का एक वाउचर मिल चुका है और यहाँ पर एक वाउचर को हम विन कर चुके हैं। ये कोई शॉपिंग साइट है स्कल कैंडी। अगर हम यहाँ पर कोई शॉपिंग वगैरह करते हैं तो यहाँ पर पैंसठ परसेंट का हमें यहाँ पर फ्लैट डिस्काउंट मिल जाएगा। अगर हम यहाँ पर इसको कट करेंगे तो यहाँ पर आठ हजार नौ सौ तिहत्तर Cred Coins बचे हैं हमारे क्रेड के ऐप में। अब यहाँ पर एक दूसरा यहाँ पर रिवॉर्ड है, यहाँ पर स्विगी में हमें डेढ़ सौ रुपए का यहाँ पर कैशबैक मिल जाएगा। चलिए इसमें भी हम यहाँ पर क्लेम कर लेते हैं, इस पर क्लिक करके इस तरीके से हम स्लाइड कर देंगे इसको ड्रैग करके, और इसका भी हमें एक वाउचर मिल चुका है एक हजार Cred Coins को पे करके। तो इस तरीके का हमें वाउचर मिल चुका है। टैप टू स्किप ऑप्शन पर हम क्लिक कर लेंगे। यहाँ पर लिखा हुआ है Swiggy food you won one fifty cashback redeem now. यहाँ पर लिखा हुआ है Swiggy food you won one fifty cashback. Detail option पर अगर हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पर स्विगी ऐप से अगर हम कोई भी फूड ऑर्डर करेंगे और क्रेड के थ्रू अगर हम पेमेंट करेंगे तो फ्लैट यहाँ पर हमें वन फिफ्टी रुपीज का कैशबैक मिल जाएगा। और भी इसके अलावा बहुत सारे ऑफर्स यहाँ पर हमें देखने को मिल जाते हैं, जो भी आपको ठीक लगे उसको आप क्लेम कर सकते हैं, या फिर अगर कोई कॉन्टेस्ट वगैरह चल रहा होता है तो उसमें आप पार्टिसिपेट भी कर सकते हैं। यहाँ पर ये जो क्रेड के कॉइन्स होते हैं इसको हम डायरेक्टली कैश में कन्वर्ट नहीं कर सकते। ये अभी कोई भी किसी तरह का ऑप्शन क्रेड ऐप ने नहीं निकाला है। अगर कभी आगे इन फ्यूचर आता है तो मैं आपको वीडियो के थ्रू जरूर बताऊंगा। तो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। इसी तरीके से आप भी बड़ी आसानी से मेरे बताए हुए इस तरीके से Cred Coins को आप यूज कर सकते हैं। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक और शेयर कर देना, और इस वीडियो से रिलेटेड अगर आपका कोई भी किसी तरह का सवाल है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिखना बिल्कुल ही मत भूलिए, और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन पर आप जरूर क्लिक कर लेना। Thank you.